बापु जी को शडंत के तहत फसाया गया है विधर्मियों ने जो नहीं चाहते हमारा भारत आगे बड़े एड़की को एक भी खरोश नहीं आये ती ऐसा मेडीकल रिपोर्ट में प्रमाणित होता है साफ लिखा एक खरोश भी नहीं है अगर अभी तक उन पे किसी भी रेप का कोई प्रमाण सित्थ नहीं होता है किसी जो है जाच में यह पाया नहीं गया पास को कानून के अंतर के रे मैं संजर सिंगानी कानपूर इवा सेवा संगसे हूं और यसी से जोड़ा हूं और इसीरे से ही सेवा परचाघ्रा के करता है मेरा बिजनेस है बॉक्स का मेरा फैक्टरी है वेरी उसमें जलिंजिवैक चप पल जूतों के जलिवैक required control मेरे खारी है मैं बापू जी से कम से कम 17-18 सालों से जूड़ा हूँ ए जो बापू पे जो आरोप लग रहे हैं बापू छे सालों से जोदपुर जेल के अंदर बने उसके बारे में क्या का होगoba मैं तो समझता नियुक से जनिशाम गवर में हैं कि हम उनकी सीडियों से उनके विचार सुनते रहते हैं और अंदर से हमें एक शक्ती मिलती है जब भी हमें कोई कमजोरी लगती है कोई लगता है कि हम हार रहे हैं या विकार हम पे हावी हो रहे हैं या समाज की बाते हमारे कानों में गुस रही हैं और हिदय में घर कर रही हैं तुरंत हमें बापु जी दिखाइदेते हैं और उनके वचण हमें का है याद आ आ जाते हैं समरण में कि नहीं ऐसा नहीं ऐसा सत्र के मार कुण सत्र को चलते हैं दो लेकिन लोगों का तो ऐसा कहना है कि गलत गतिवी दिया होती है बापू और आश्रम के द्वारा तो उन लोगों को क्या कहना चाहोगे मैं उनको कहना चाहूंगा यह सब एक विधर्मियों का शड़न्त रहे और शड़न्त मात्र है उसमें हम न वसे ऐसा है और भी हमारे काफी मात्मा होगे मात्मा बुद् लग रहे लेकिन जब यह शड़नर्त बढक ऐसमें उनको वहाम पर गार धीया था और उसके बाद उनको सब पूझें लगे अज व council बुच्ते और उनको आधर देते हैं इसी तरह से बापु जी का बापु जी को शड़नत के तहत फसाया गया है विधर्मियों ने जो नहीं चाहते हमारा भारत आगे बढ़े ऐसे कही देश हैं जैसे कही धर्म है जो प्रचार प्रसार में लगे रहते हैं और कैसे भी चाहते हैं कि उनके जो है मैं अगर मेडिकल का रिपोर्ट की बात रखूं तो लड़की को एक भी खरोष नहीं आई थी ऐसा मेडिकल रिपोर्ट में प्रमाणित होता है साफ लिखा एक खरोज भी नहीं है अगर उसका अगर रेप हुआ होता तो कुछ तो खरोच होती जबर जबर्दस्ति करो मैं नहीं मान सकता और अभी तक उन पर किसी भी रेप का कोई प्रमाण सिद्ध नहीं होता है किसी जो है जाच में यह पाया नहीं गया तो उनके पास कोई प्रमाण नहीं था कोई एविडेंस नहीं था कि वह रेप के लिए बोल सकें उन्होंने साब बोला पास को कानून के और इस कानून विवस्ता पर परिवर्तान करना चाहिए और सरकार को बिलकुल इस पर विचार करना चाहिए ऐसा मैं अनुरोद करता हूँ आपने देखा 17 सालों से संत असाराम जी बापू से जुड़े हुए इनका यही कहना है कि आसरम के अंदर कोई गलत गतिविद्या नहीं होती और बापू के द्वारा समाज उत्थान के ही कारिये होते हैं और आज भी संत असराम जी बापू को बहाई निरदोस बांते हैं और लगाता तार सरकार से भक्त लोग एक ही मांग कर रहे से जल सय बसल दिभापू को रिया किया जाए